तो यार गर्मी का मौसम चल रहा है और मैं सबसे ज़्यादा मिस कर रहा हूँ हिल स्टेशन को। स्पेशली हिल स्टेशन पे एक वो बंदा नहीं होता जो जॉब के नाम पे he writes your name on a piece of कच्चा राइस फॉर टेन रुपीज़ मैं कई बार सोचता हूँ कि उसके माँ बाप से जब लोग पूछते होंगे कि आपका बेटा करता क्या है तो क्या बोलते होंगे? आ, जी आपने वो कहावत सुनी है दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम। वो नाम मेरा बेटा ही लिखता है सर। बहुत टैलेंटेड है। आप नूडल ला के दो पूरा एड्रेस लिखता है वो। फिर मैंने हिल स्टेशन में एक ये बात सुनी थी कि वहाँ पे सबसे ज़्यादा बदमाश होते हैं वहाँ के बंदर। आपने देखा हमेशा सुनने में आता है कि किसी बंदर ने टूरिस्ट का पर्स छीन लिया, मोबाइल छीन लिया। मैंने एक हिल स्टेशन में ये सुना था कि एक बंदर पेड़ से उतरा और टूरिस्ट को थप्पड़ मार के भाग गया। और मैं सोच रहा हूँ यार, अगर आप वो आदमी हो जिसने बंदर से थप्पड़ खाई है तो अब आप ह्यूमन रेस के नाम पे कलंक हो यार। क्योंकि आपने बंदर से बेसिकली आपने अपने हज़ार साल पुराने बीटा वर्जन से थप्पड़ खाई है। बंदर बेसिकली वो ड्रॉप आउट इसका एवोल्यूशन का कट ऑफ़ क्लियर नहीं हो पाया था। और एक बार आपने बंदर से थप्पड़ खा ली, फिर भूल जाओ, अब आपकी ज़िंदगी में कभी भी इज़्ज़त नहीं होने वाली है। वो ताना आपके मुँह पे मारा जाएगा, आपका वाइफ से आर्गूमेंट चल रहा है एकदम से वाइफ नहीं तुम रहने दो यार, उस दिन भी बंदर को तुमने इरिटेट किया होगा। कुछ तो उल्टे उल्टे इशारे किए होंगे, रेंचो रेंचो बोला होगा ना, कुछ तो उसको उंगली की होगी, तुम्हारी आदत है उंगली करने की। और यार मैं सोच रहा हूँ अगर मैं वो आदमी हूँ जिसने बंदर से थप्पड़ खाई है तो मैंने बहुत ही घटिया काम किया टू डिजर्व दिस यार। मैंने खून किया हो, मर्डर किया हो, अंधे भिखारी को नकली नोट दिया हो, कुछ तो किया हो। बाद में मुझे पता चले कि उस दिन मुझे बंदर ने थप्पड़ इसलिए मारी थी क्योंकि दो बंदर आपस में केला घुमाकर ट्रूथ और डेयर खेल रहे थे और मेरे वाले बंदर को डेयर मिला था। तो यार फिर ये बंदर छोड़ो, फिर मैं गांधी जी के तीन बंदर उनकी भी रिस्पेक्ट नहीं कर पाऊँगा यार। एक तो जो तीन बंदर है उसका मुझे लगा है हिल स्टेशन वाला बंदर भी होना चाहिए। बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत बोलो, और एक हिल स्टेशन वाला बंदर बुरा मत पेलो।
Boing.